Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. जैसा कि आपको पता है कि अंग्रेजी हमारे जीवन में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जिसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन उसमें से हम लोगों ने पार्ट वन समाप्त किया, जिसे आपने देखा भी होगा, एक चैप्टर नैरेशन, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर माना जाता है ग्रामर सेक्शन में। तो यह जो नैरेशन है, जिसके बारे में कल मैंने बताया था कि हम जब वक्ता के कथन को उसी के शब्दों में कह देते हैं तो वह डायरेक्ट नैरेशन कहलाता है, और जब वक्ता के कथन को जब हूबहू उसी के शब्दों में न कहकर उसमें बदलाव करते हैं तो उसे हम लोग इनडायरेक्ट नैरेशन के नाम से जानते हैं। अब एक गौर कीजिए, मैंने कहा था कि नैरेशन को बनाने के लिए हम जनरली दो नियम, तीन नियमों का पालन करते हैं, change of person, change of tense और change of other parts of speech. पिछले वाले पार्ट में आपने देखा चेंज ऑफ पर्सन, तो आज हम लोग उसके आगे वाला बात करेंगे और आज हम बात करेंगे चेंज ऑफ टेंस की बात करेंगे। अब सवाल उठता है कि चेंज ऑफ पर्सन और चेंज ऑफ टेंस हम कब इसका उपयोग करेंगे। तो इसका उपयोग करने के लिए आपको ध्यान रखना है, एक वाक्य के माध्यम से पहले देखते हैं। जैसे ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, comma inverted comma, I am your friend, I am your friend, comma inverted comma बंद कर देते हैं। कहता है कि इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो वाक्य होते हैं और उसमें जो वर्ब लगा रहता है उसे हम रिपोर्टिंग वर्ब के नाम से जानते हैं। अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस का न हो, यानी वर्ब का पहला रूप, पांचवा रूप या शैल विल के साथ अगर नहीं आया हो तो हम इसमें कुछ बदलाव करेंगे। जब यह न रहे तब रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में न रहे तो किस में रहे, अगर पास्ट टेंस में हो रिपोर्टिंग वर्ब तो बनाने का तरीका सबसे पहले रूल देख लिया जाए। कहता है कि सेड जो होता है, इस सेड को आपको बदल देना कौन चीज में, टोल्ड में। सेड को किसमें बदल देना है, टोल्ड में। लेकिन कब, जब ऑब्जेक्ट रहे तब। ऑब्जेक्ट नहीं रहेगा तो फिर ऐसे सेड अगर सीधा लिखा गया तो सेड ही लिखना पड़ेगा, लेकिन अगर सेड के बाद यहाँ पे कुछ लिखा गया है ऑब्जेक्ट, तो इस सेड को किसमें बदल देना है, टोल्ड में। और टोल्ड के साथ टू का प्रयोग नहीं होता है तो यहाँ पे हो जाएगा टोल्ड मी हो जाएगा।
कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा के बदले किसका प्रयोग करना है? दैट का प्रयोग करना। और उसके बाद चेंज ऑफ पर्सन में जो रूल चला था वह सेम टू सेम चलते रहेगा। अब यहाँ पे कुछ रूल है जो आपको याद करना पड़ेगा। अगर आपके वाक्य में इज एम आर का प्रयोग किया गया हो तो आप अब उसको किसमें चेंज करने जा रहे हैं? वॉज और वर में। याद करना पड़ेगा, लेकिन कब? जब आप यहाँ पे सेड देखेंगे, पास्ट टेंस देखेंगे, तो अगर से या सेज रहे या सेल will रहे तो कभी भी हम यहाँ पे verb of the reported speech में कोई बदलाव नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे पास्ट टेंस आ जाए तो इसका चेंज हो जाएगा tense, correct. Is am are को वॉज वर में चेंज कर देंगे, करेक्ट है। इस तरीके से अगर हैज हैव रहे लगा तो इसको किसमें चेंज कर दीजिएगा? हैड में चेंज कर दीजिएगा। नहीं तो इज एम आर को वॉज वर में, हैज हैव हैड को हैड में, और वर्ब का अगर पहला और पांचवा रूप रहे लगा हुआ तो डायरेक्ट इसको बदल देना है वर्ब टू में। किसमें बदल देना है? वर्ब टू में बदल देना है। अगर यहां पे हैज बीन लगा रहे चाहे हैव बीन लगा रहे तो उसको बदल देना है किसमें? हैड बीन में चेंज कर देना है। हैज बीन हैव बीन को किसमें बदल देना है? हैड बीन में चेंज करना है। और वर्ब टू लगा रहे तो उसके बाद हैड प्लस वर्ब थ्री कर देना है। वर्ब टू लगा रहा है तो क्या कर देना है? हैड प्लस वर्ब थ्री कर देना है। और अगर वॉज वर लगा रहे, ठीक है, और वर्ब में आईएनजी लगा रहे तो आप इसको बनाएंगे किसमें बनाएंगे पता है? हैड बीन में बनाएंगे। हैड बीन के बाद वर्ब में आईएनजी लगाएंगे, यानी वॉज वर को चेंज कर देना है हैड बीन में, करेक्ट है। उसके बाद अगर आपका हैड लिखा रहे और वर्ब थ्री रहे, नो चेंज, जस का तस छोड़िएगा। और अगर हैड बीन लगा रहे और वर्ब में आईएनजी लगा रहे तो भी क्या कर दीजिएगा? नो चेंज कर दीजिएगा, चेंज नहीं कीजिएगा, करेक्ट है। और अगर वाक्य में शैल और विल का प्रयोग किया गया हो तो शैल को किसमें बदल दीजिएगा? शुड में, और विल को किसमें बदल दीजिएगा? वुड में बदल दीजिएगा। कैन रहेगा तो कैन को किसमें बदलिएगा? कुड में बदलिएगा। मे लगा रहा है तो मे को किसमें बदलिएगा? मे को माइट में, यानी पास्ट में सब जा रहा है, नहीं तो ये ध्यान रखिएगा। और अगर आपके साथ हैड टू का प्रयोग किया जाए, had to plus verb one का प्रयोग किया जाए तो आप इसमें ध्यान रखिएगा डबल हैड का प्रयोग किया जाएगा, हैड हैड टू और इसके बाद वर्ब का पहला रूप लगाइएगा।
और अगर आपके वाक्य में कुड का प्रयोग हो जाए, शुड का प्रयोग हो जाए, वुड का प्रयोग हो जाए या माइट का प्रयोग हो जाए तो बाबू इसमें जनरली डज नॉट चेंज, इसमें कोई बदलाव नहीं कीजिएगा। जनरली डज नॉट चेंज, आप बदलाव नहीं करिएगा। करेक्ट है, समझ में आ गया होगा। लेकिन चेंज ऑफ पर्सन का रूल अगर आपको याद नहीं होगा तो फिर आपसे टेंस वाला बनेगा नहीं। तो आइए हम सबसे पहले इस एग्जाम्पल को सही करने का प्रयास करते हैं। जो ये वाक्य है, he said to me I am your friend, he said to me I am your friend. आपने जब देखा तो यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब जो है आपका वह किस टेंस में है, पास्ट में। अगर नहीं भी याद रहे तो टेंशन नहीं लेना, केवल यहाँ पे देखिए सेड लगा है ना, या ईडी लगा ना, आस्क्ड लगा है ना, तो कैसे बनाइएगा। देखिए बनाने का तरीका सिंपल सा तरीका है, ही रहेगा और सेड को किसमें बदल देना है, टोल्ड में। टोल्ड के साथ टू नहीं लगा तो मी हो जाएगा। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के बदला में क्या लिख दीजिएगा, दैट का प्रयोग कर दीजिएगा। किसका प्रयोग कर दीजिएगा, दैट का प्रयोग कर दीजिएगा। उसके बाद यह है फर्स्ट पर्सन, आपको नियम तो पता ही है, नहीं यही ना नियम चलता है। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट चेक कीजिएगा तो क्या है, ही, और यहाँ पे चूंकि यहाँ सेड लगा है तो टेंस बदलेगा, ईजे मार जो है किसमें चेंज हो जाएगा, वज वर में, तो ही के साथ क्या लग जाएगा, was. Your second person, second person किसके अनुसार, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट आपका क्या है देख लीजिए यहाँ पे मी, योर यहाँ पे पोजेसिव एडजेक्टिव, तो इसको भी पोजेसिव एडजेक्टिव होगा, तो मी का पोजेसिव एडजेक्टिव लिस्ट में याद कर लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, माई हो जाएगा और फ्रेंड यहाँ पे रहेगा। सब कुछ वही है, केवल याद रखना है कि अगर आपको सेड का प्रयोग कर दिया जाए, यानी आपका रिपोर्टिंग वर्ब जो है अगर किस टेंस में आ जाए, पास्ट टेंस में आ जाए, तो उधर वाले में टेंस में क्या करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। यानी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में रहता है तब इन्वर्टेड कॉमाज के भीतर जो प्रयुक्त टेंस में परिवर्तन होता है, कैसे परिवर्तन होता है याद कर लीजिएगा इसको। इज एम आर वज वर में चेंज होगा, हैज हैव हैड में, verb one verb five verb two में, हैज बीन हैव बीन ये चेंज होगा, हैड बीन में चेंज हो जाएगा। वर्ब टू लगा रहे तो आप हैड वर्ब थ्री में चेंज कीजिएगा, वज वर्ब के साथ आईएनजी लगा रहे उसको हैड बीन प्लस वर्ब में आईएनजी लगाइएगा। और अगर हैड प्लस वर्ब थ्री का प्रयोग हो no change, had been verb में ING no change, shall will, shall का शुड, विल का वुड, कैन का कुड, मे का might, had to plus verb one, double had to plus verb one, could should would might generally does not change.
तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट लीजिए और यही आपके नरेशन को पूरा तैयार करेगा, ठीक है। अगर आपको चेंज ऑफ पर्सन नहीं समझ में आया है या दिक्कतें हैं या नहीं पढ़ पाए हैं तो आप एक काम कीजिएगा, आपके पास वीडियो पड़ी हुई है पार्ट वन, आप जाकर क्या कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और अगर नए व्यूअर्स है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको वीडियो मिल सके। तो ध्यान दीजिएगा, अभी जो आपने देखा उसके अनुसार आगे कुछ हम बनाने का कोशिश करते हैं। Mohan said to her I like you. गौर कीजिए, अब यहां पे तो स्पष्ट है कि ये पास्ट टेंस है, सेड है, तो बनाने का नियम भी समझ में आ रहा होगा। मोहन सेड का क्या हो जाएगा, told her that I first person subject नाम है तो इसके लिए क्या चलाइएगा, ही, ही इज, यहाँ पे लाइक है, वर्ब का कौन सा रूप है, पहला, और वर्ब का पहला और पांचवा रूप चेंज हो जाता है किसमें, दूसरे रूप में, तो लाइक का क्या हो जाएगा, liked. You second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट क्या है, हर, यहां भी ऑब्जेक्टिव केस है और हर भी ऑब्जेक्टिव केस है। बन गया। एक और वाक्य देखिए, वाक्य है इस प्रकार से, he said to me, he said to me, comma inverted comma, you will get success if you work hard, if you work hard. गौर करो बच्चे कैसे बनाइएगा, फिर वही है, he told me that second person object के अनुसार सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट, और यहाँ यू तो है नॉमिनेटिव केस में, सब्जेक्ट के जगह पे ना है, तो इसको भी लाइए नॉमिनेटिव केस में। मी का नॉमिनेटिव केस क्या हो जाएगा, आई। बिल को किसमें चेंज करना है, would get success if you, ये पहला रूप है, पहला रूप को किसमें ले चलते हैं हम लोग, दूसरा में वर्कड हार्ड, यही ना होगा। तो बाबू जब तक आपको टेंस चेंजिंग का रूल याद नहीं रहेगा तब तक ये नरेशन चेंज ऑफ टेंस बनने वाला नहीं है। इसलिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, सबसे पहले आप चेंज ऑफ टेंस का जो रूल है उसको याद कर लीजिए। जैसे she said to me, she said to me, क्या कहता है? शी सेड टू मी, और उसके बाद कुछ वाक्य दिया जा रहा है, वह वाक्य जो है वह किसके अनुसार बदलेगा? तो रिपोर्टिंग वर्ब का जो टेंस है पास्ट, इसलिए चेंज ऑफ टेंस का रूल फॉलो करेगा। तो यहाँ पे है he she said to me I don't like you, I don't like you because you are not rich, क्योंकि तुम धनी नहीं हो। तो ठीक है, धनी बन के दिखाओ, धड़कन मूवी लेखा नहीं। तो ध्यान दीजिए, उसने बोली, क्या बोली? She told me that, first person subject के अनुसार सी डू नॉट चेंज हो जाएगा डिड नॉट में। किसमें चेंज हो जाएगा? डिड नॉट, और डिड के बाद पहला रूप like, you second person object के अनुसार me, because you, you second person किसके अनुसार? ऑब्जेक्ट मी है, यहाँ पे है सब्जेक्टिव केस, तो यहाँ भी सब्जेक्टिव केस मी का आई, इजे आर चेंज होता है वाज में, नॉट रिच, यही ना आपका होगा। कुछ और एग्जाम्पल आपको देता हूं और उसके बाद आप खुद बनाने का प्रयास कीजिएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल देखें। He said to me, he said to me I wanted to help you, I wanted to help you. गौर कीजिए, ही सेड को बदल दिए टोल्ड में, नहीं, he told me that first person subject के अनुसार ही वांटेड वर्ब का दूसरा रूप है। जब रूल चेक कीजिएगा तो वर्ब का दूसरा रूप जो होता है हैड में चेंज होता है, हैड प्लस तीसरा रूप wanted to help, second person object me, objective case में मी का मी ही होगा। एक और वाक्य देखा जाए, एक है पांचवा number, he said I was absent, I was absent. देखिए ही, अब यहां सेड को टोल्ड मत कर दीजिएगा क्योंकि इसके बाद ऑब्जेक्ट है क्या, नहीं है, तो सेड को सेड ही रखेंगे। दैट फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार ही वॉज को किस में बदलते हैं, हैड में, he had absent, he had क्या हो जाएगा, एब्सेंट नहीं होगा। वॉज वर्ब को चेंज करना है किस में, हैड बीन में। किसमें चेंज करना है? हैड बीन में। तो हो जाएगा हैड बीन अब्सेंट, यही ना होगा। एक और देखिए, सिक्स नंबर है, he said to me, he said to me comma inverted comma I had to do the work. देखिए बड़ा सुंदर वाक्य है, इसका भी रूल आपने पढ़ा होगा। क्या हो जाएगा? He told me that, first person subject he, had to को जब चेंज करते हैं तो डबल हैड हो जाता नहीं, had had to do the work, यही ना होता है। देखिए कुछ नियम जो है से आपके दिमाग में बिल्कुल बसा लेना है, नहीं जैसे आपको जो कंफ्यूजन होने वाला है, अगर आपका वॉजवर का केस हो तो सिंपल इसको किसमें बदल दीजिएगा, हैड बीन में चेंज कर दीजिएगा। किसमें चेंज कर दीजिएगा? हैड बीन में चेंज कर दीजिएगा। और एक जो रूल है, हैड टू के बाद अगर वर्ब वन हो तो हैड हैड कर देना, नहीं had had to verb one. याद रखिएगा हमेशा टू के बाद वर्ब का कौन सा रूप डालिएगा, पहला रूप डालिएगा। क्या रूप डालिएगा? पहला रूप आप लोग डालिएगा। तो मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर इतना चीज समझ में आ रहा है तो आप चेंज ऑफ टेंस सीख लिए होंगे और चेंज ऑफ पर्सन का पूरा उपयोग होगा चेंज ऑफ टेंस में। और जब तक आपको चेंज ऑफ पर्सन नहीं रहेगा तब तक चेंज ऑफ टेंस भी नहीं आएगा। और इसके बाद हम अगले पार्ट्स को स्टार्ट करते हैं, लेकिन तब तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से पढ़िए, कोई जल्दीबाजी की ज़रूरत नहीं है। तो ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को। और कहीं भी समस्या होती है तो आप कमेंट ज़रूर करें, हमें लाइक शेयर करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लिंक। अब आपको पता भी है कि 600 से ज़्यादा हम लोगों के पास सब्सक्राइबर भी हो गया है, यानी आपका जो परिवार है लर्नर आइज बाय VRP वो 600 सेंचुरी पूरा कर चुकी है। अब हम लोग एंट्री मार दिए हैं 700 सेंचुरी की तरफ, नहीं तो आप लोगों का दया होगा तो जल्दी से हम लोग 1000 पर पहुंचेंगे, करेक्ट है। तो तब तक स्क्रीनशॉट ले लें और उसके बाद हम फिर बात करते हैं कुछ प्रैक्टिस पर। तो कुछ क्वेश्चन मैं प्रैक्टिस के लिए लिखता हूं, आप लोग उसे प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जब नियम सीख लेते हैं तो प्रैक्टिस अगर हम ना करें तो वह दिमाग में उतना आ नहीं पाता है। तो आइए प्रैक्टिस क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है आपके पास जो बनाएंगे आप लोग। She said to me He is your brother. एक बात याद रखिएगा, ये थर्ड पर्सन है, नो चेंज रहेगा। ही है तो क्या लिखेगा, ही ही लिखेगा, वहां पे आप चेंज मत कर दीजिए, क्योंकि आपके पास रूल चेंज ऑफ पर्सन का है वन टू थ्री बाई सन, तो थर्ड पर्सन नो चेंज होता है। इसको आप गौर कीजिएगा और बनाइएगा। दूसरा एग्जाम्पल है, they said to us, comma inverted comma, we are giving you, we are giving you a nice present. Question number 3, I said to my friends, I said to my friends, comma inverted comma, I have sympathy for you. अगला वाक्य है, ध्यान दीजिएगा, Gopal said to her, Gopal said to her, I was going to you, I was going to you. Next है, he said to me, I had already finished the work. उसके बाद है 6 number, he said to you, comma inverted comma, I shall help you, I shall help you. और 7 नंबर है, They said to me, comma inverted comma, we have done everything for you. और लास्ट है द विलेजर्स, देखिए प्लुरल है विलेजर्स तो इसके लिए दे का प्रयोग कीजिएगा। The villagers said to the saint, comma inverted comma, we shall be very happy if you live, if you live in our village. तो ये क्वेश्चन है, सबसे पहले स्क्रीनशॉट आप इसका ले लीजिए और वीडियो पॉज कर दीजिएगा और बनाने के बाद फिर से आप मिला लीजिएगा। तो देखिएगा बनाते हैं इसे, शी सेड को किसमें बदलना है, told me, inverted comma, comma के बदला दैट। देखिए मेन रूल है, ये जो ही है थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन नो चेंज। आप जानते भी होंगे कि फर्स्ट पर्सन में कौन आता है, आई, बी। सेकेंड पर्सन में कौन आता है, यू। और थर्ड पर्सन में कौन आता है, ही, सी, इट, दे, यही ना आता है। अब गौर कीजिए, यहाँ ही है कौन सा पर्सन, थर्ड पर्सन, और थर्ड पर्सन नो चेंज, तो नो चेंज तो ही का ही रहेगा। ईजे मार्क किसमें बदलेगा, वाज वर में, क्योंकि यहाँ सेड है। अगर यहाँ पे से या सेज रहता, चाहे बिल और सेल रहता, तो टेंस नहीं बदलता, इसका ईजे रहता। अब यहाँ पे योर देखिए, योर कौन सा पर्सन है, सेकेंड पर्सन यू का रूप है, तो सेकेंड पर्सन किसके अनुसार बदलता है, देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट क्या है आपका, मी। योर आप चेक कीजिए क्या है लिस्ट में, तो पॉजेसिव एडजेक्टिव है। जब पॉजेसिव एडजेक्टिव है तो यहाँ पे इसको भी पॉजेसिव एडजेक्टिव में लाना पड़ेगा, तो मी का पॉजेसिव एडजेक्टिव बनेगा तो क्या हो जाएगा, माई, और यहाँ पे है ब्रदर, तो ब्रदर हो गया। नहीं, इसका बनाइए, दे टोल्ड अस, दैट, देखिए बी है फर्स्ट पर्सन, किसके अनुसार? सब्जेक्ट के अनुसार। इज एम आर किसमें बदलता है? वॉज वर, तो दे के साथ वर। यहाँ पे क्या हो जाएगा? Giving you a nice present, यही ना होगा आपका। यहाँ पे I said का told my friends that, first person subject तो आई ही है, हैज अब चेंज होता है हैड में, sympathy for second person object, object आपका क्या है? माय फ्रेंड्स है, माय फ्रेंड्स माने एक से ज्यादा, दे का रूप चलेगा, तो दे का क्या हो जाएगा ऑब्जेक्टिव केस में? देम हो जाएगा। गोपाल सेड टू हर, तो क्या हो जाएगा? Gopal told her that, first person subject Gopal, लड़का का नाम है, ही वॉज वर है तो किसमें चेंज हो जाएगा? डायरेक्ट हैड बीन में, had been going, going to you second person object, objective case में हर का हरे होता है। इसके बाद इसका बनाइए, he told me that, first person subject के अनुसार ही, हैड का चेंज कीजिएगा तो क्या हो जाएगा? हैड का चेंज कीजिएगा तो no change, already finished the work, यही ना होगा आपका। इसका चेंज कीजिएगा, सेड का होगा told, he told you that, first person subject he, shall will को चेंज करते वुड में, विल का हो जाएगा वुड ही के साथ तो विल लगता है। Help, second person object, object भी आपका यही है। इसका देखिए, they told me that, first person किसके अनुसार? सब्जेक्ट के अनुसार, they had, has have had में done everything for second person object, object क्या है? मी, तो फॉर मी हो जाएगा। यहाँ पे the villagers, the villagers told the saint that, first person subject के अनुसार विलेजर्स है, एक से ज्यादा है तो क्या हो जाएगा दे, दे के साथ विल लगता है तो क्या हो जाएगा would, be very happy if you second person object, object saint है, सेंट के लिए ही हो जाएगा ही, लीव पहला रूप होगा, दूसरा में तो लिव का क्या हो जाएगा लिव्ड इन आवर, आवर जो है आपका फर्स्ट पर्सन पॉजेसिव एडजेक्टिव का केस है, तो फर्स्ट पर्सन का विलेजर्स का क्या हो जाएगा देयर, देयर विलेज। तो ये था चेंज ऑफ टेंस। अब इसका एक पार्ट, अभी अगला पार्ट जो लेकर आऊंगा वो होगा change of other parts of speech. तो ये नरेशन का पार्ट 2 था। पार्ट 1 में आपने पहले सीखा कि चेंज ऑफ पर्सन कैसे करते हैं, अब हमने सीखा चेंज ऑफ टेंस, अब आएगा change of other parts of speech. लेकिन एक और चीज होता है, होता क्या है कि कभी-कभी कुछ बातें ऐसी होती है पास्ट में जो यूनिवर्सल ट्रूथ होता है। यूनिवर्सल ट्रूथ माने सर्वव्यापी सत्य, जिसको बदला नहीं जा सकता, तो उसके टेंस में नहीं बदलेंगे। पास्ट में रिपोर्टिंग वर्ब रहते हुए भी उसके चेंज नहीं करेंगे टेंस को। कैसे? तो पहले इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिए, तो फिर हम इसके बारे में बातें करते हैं। देखिए अभी जो आपने रूल पढ़ा चेंज ऑफ टेंस का, कहता कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट टेंस में रहते हैं तो आप verb of the reporting verb जो होता है या verb of the reported speech, उसमें आप चेंज कर देते थे टेंस को। लेकिन कहता है कि वैसा कथन जिसका रिपोर्टिंग वर्ब तो पास्ट टेंस में हो, लेकिन इन्वर्टेड कॉमा के अंदर verb of the reported speech अगर चिरंतन सत्य, सार्वभौमिक सत्य, वैसे सत्य जिसको बदला नहीं जा सकता है, तो आप उसके टेंस में बदलाव मत कीजिएगा। जैसे अगर कोई कहता है द अर्थ इज राउंड, पृथ्वी कैसी है, गोल है, क्या बात को बदल सकते हैं आप? हम बोले कि the sun rises in the east, सूरज पूरब की ओर उगता है, तो क्या आप बदल दीजिएगा? दो और दो चार होते हैं, सब यूनिवर्सल ट्रूथ है। कैसा है? यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब होता है जिसे बदला नहीं जा सकता है। तो अगर आपका वाक्य यूनिवर्सल ट्रूथ हो, क्या हो? यूनिवर्सल ट्रूथ, तो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में रहने के बाद भी verb of the reported speech का चेंज नहीं करेंगे। जैसे ध्यान दीजिए, बोला है ही सेड, उसने कहा, क्या कहा? The earth is round, the Earth is round, पृथ्वी कैसी है? गोल है। देखो गौर करो, ही सेड, चूंकि यहां पे ऑब्जेक्ट नहीं तो इसको तो जस का तस रखना होगा, दैट। अब हम लोग क्या करते थे, यहां पे लिखा रहता था द अर्थ, यहां पे इजे मार तो इसको बदल देते थे वजवर में, लेकिन द अर्थ इज राउंड ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, चिरंतन सत्य है, बदला नहीं जा सकता, कहीं भी ऐसी रहेगा, पृथ्वी गोल है। तो इसमें हम लोग टेंस का बदलाव नहीं करेंगे। समझ रहे हो बच्चे लोग? जैसा दूसरा देखो, my father, my father said to me, मेरे पिताजी ने मुझसे कहा, क्या कहा? Honesty is the best policy. बेटा ईमानदारी क्या होती है? सबसे अच्छी नीति होती है। बेटा बड़ा चालाक है आजकल का, कहता ठीक है पप्पा जी तुम्हारे सामने तो ठीक है, बाहर जाएंगे तो चोरी करेंगे ना। तो देखिए, तो यहां पे my father, अब सेड को किसमें बदल दीजिएगा? Told me, my father told me that. अब यहां पे देखिए, चूंकि तो यूनिवर्सल ट्रूथ है ना, क्या इसको बदला जा सकता है? ईमानदारी सर्वोत्तम नीति है कि नहीं है? है। क्या बदल दीजिएगा? आप कहना ईमानदारी सर्वोत्तम नीति नहीं है, बेईमानी सर्वोत्तम नीति, क्या ऐसा होगा? तो honesty is the best policy, जिसको बदला नहीं जा सकता है उसको हम यूनिवर्सल ट्रूथ कहते हैं, और कोई भी बदलाव उसमें नहीं किया जाएगा बच्चे, ठीक है। अगला वाक्य है, ही सेड, उसने कहा, वर्क इज वर्शिप, कर्म ही पूजा है, कर्म से बड़ा कोई नहीं है, कर्म से बड़ा माँ बाप भी नहीं है। नहीं, कर्म करो। कर्म क्या कहता है? कहता है ही सेड that, जब यूनिवर्सल ट्रूथ हो तो जस का तस लिखना पड़ेगा बच्चे लोग, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगा। The work is worship, work is worship. नहीं समझ में आ रहा है ना बच्चे? एक और देख लो और हम लोग विदा लेंगे। अब एक वाक्य है, ही सेड, उसने कहा, comma inverted comma, two and two is four, two and two is four, दो और दो कितने होते हैं? चार होते हैं। तो क्या देखिए होता है कि नहीं होता है? He said that two and two is four, two and two is four, क्या कोई दिक्कत? तो ये था एक्सेप्शन।
रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होने के बाद भी verb of the reported speech में कोई बदलाव नहीं होगा जब यूनिवर्सल ट्रूथ की बात करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप सबसे पहले तो लाइक बटन को प्रेस कीजिए। उसके बाद अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो इस चैनल को लर्नर आइज वाई VRP को, जो कि आपका ही परिवार का एक सदस्य है, जो आपके साथ हमेशा घूमता है, चाहे आप खेल के मैदान में हो, चाहे घर में हो, चाहे खा रहे हो, चाहे नहा रहे हो, हर जगह आपके साथ होती है, तो आप उसे सब्सक्राइब कर ले सबसे पहले और अपने परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा सदस्य बनाएं। आप जहां भी जाए, यहाँ तक कि आप शादी में जाते हैं या कोई अपने ससुराल से आती भी है या आता भी है, तो उस समय भी वहाँ भीड़ लगती है, जाके मोबाइल आप लीजिए और उससे सब्सक्राइब कराइए। ओके, तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक take care, bye bye, thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।